अस्सलाम वालेकुम Grade सिक्स, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my English lessons. My name is Rida Khalid. बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं Unit नंबर थ्री के लेसन फोर के बारे में। आज हम रीड करने जा रहे हैं इस वीडियो लेसन में एक न्यूज़पेपर आर्टिकल। तो आइए आज के लेसन को स्टार्ट करते हैं। जी तो Grade सिक्स, ये वीडियो लेसन होगा लेसन नंबर फोर के बारे में। हम बात करने जा रहे हैं एक Magazine Article की। ये है पेज नंबर 61 से 62 तक। इस पेज के ऊपर जो Magazine Article दिया हुआ है उसका नाम है my favourite teacher. आपने बात करनी है स्कूल डेज के अंदर कि मेरा फेवरेट टीचर कौन है, मेरा पसंदीदा उस्ताद कौन सा है। ठीक है, हम सबके कोई ना कोई फेवरेट टीचर होते हैं स्कूल में, ट्यूशन में, एकेडमी में, जहां भी हम जाते हैं, राइट। तो मोस्टली अगर हम स्कूल की बात करें तो वहां पर हमारे कोई एक फेवरेट टीचर होते हैं और उसके बारे में बहुत सारे राइटर्स और ऑथर्स ने लिखा है। ठीक है, तो हमने उसी एक टेक्स्ट के अंदर से एक्सट्रैक्ट लिया है। इस बात का मतलब ये है कि हमने उसका एक हिस्सा, एक टुकड़ा, यानी उस पूरे टेक्स्ट का एक हिस्सा यहाँ पर लिखा है। ठीक है, इसको मैं अंडरलाइन कर देती हूँ। Okay, from an article called My Favorite Teacher in which a famous artist remembers his favorite teacher. आपने क्या पढ़ना है इस आर्टिकल के अंदर? सिर्फ एक एक्सट्रैक्ट दिया गया है, यानी उस आर्टिकल का छोटा सा एक हिस्सा है। तो आपने उसके अंदर क्या पढ़ना है, एक आर्टिस्ट है जो अपने फेवरेट टीचर के बारे में बात कर रहे हैं, बता रहे हैं कि वो अपने फेवरेट टीचर के बारे में क्या-क्या चीजें पसंद करते थे। ठीक है, अच्छा, आपने इस पार्ट को रीड करके मेरे पास वापस आना है ताकि मिलके हम आगे की एक्सरसाइज को सॉल्व कर सके। और आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। तो बच्चों, अगर आपने इसकी रीडिंग कर ली है, हम अगली बात करते हैं आइडेंटिफाइंग कैरेक्टर क्वालिटीज। आप सीधा इस टॉपिक के ऊपर आ जाएं। हमें एक बात पता है कि अगर हमें कोई कैरेक्टर, कोई एक ह्यूमन बीइंग अच्छा लगता है या कोई भी एक कैरेक्टर है और हमें वो अच्छा लग रहा है तो उसकी क्या क्वालिटीज हैं। ठीक है, कोई ना कोई चीज ऐसी होगी ना जो उनको बेस्ट या फेवरेट बनाती है। ठीक है, तो आपको किसी भी कैरेक्टर के बारे में, फॉर एग्जांपल अगर हम टीचर की बात कर रहे हैं तो टीचर के बारे में जो बातें आपको सबसे ज्यादा अच्छी लगती हैं वो बातें कौन सी हैं, उनको कहते हैं कैरेक्टर क्वालिटीज। अब कैरेक्टर क्वालिटीज सिर्फ अच्छी ही नहीं हो सकती, ठीक है, कैरेक्टर क्वालिटीज नेगेटिव भी हो सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम किसी एक ऐसे शख्स की बात करें जो बहुत हार्ड है, बहुत हार्श है, बहुत रूडली बात करता है, अगर मैं एक स्ट्रिक्ट टीचर की बात करूं तो उनकी कैरेक्टर क्वालिटीज में हम ये लिखेंगे कि शी और he is very strict, she never listens to the students और इस तरह की बातें। ठीक है, तो कैरेक्टर क्वालिटीज के अंदर हम हर एस्पेक्ट से बात करते हैं। हम ये भी बताते हैं कि टीचर क्यों अच्छा है या कोई भी शख्स क्यों अच्छा है, या हम ये भी बताते हैं कि इस कैरेक्टर के अंदर क्या-क्या बातें बुरी हैं।
ठीक है। तो सारी की सारी बातें कैरेक्टर क्वालिटीज के अंदर आती हैं। आज हमने इस बारे में बात करनी है और सबसे पहले आप इस बात को यहाँ से पढ़ लें। What do you think made Mister Wood such a good teacher? Fill in the blanks with information from the text. तो ये जो टेक्स्ट आपने अभी पढ़ा है, इस टेक्स्ट के अंदर से आपने ये बातें बतानी है कि क्यों मिस्टर वुड एक अच्छे टीचर थे, ठीक है। अब यहाँ पर जो बातें लिखी हैं बच्चों उनको देखते हैं। सबसे पहले जो यहाँ बात लिखी है, क्वेश्चन जो लिखा है उसके नीचे आपकी बुक में एक आंसर लिखा है और बाकी के आंसर के आगे जो लाइन बनी है उस लाइन के ऊपर हमने एक और आंसर लिखना है। मैंने यहाँ पर सिर्फ वो वाली ब्लैंक लिखी है जिसके ऊपर हमने आंसर लिखना है। जो बात पहले से लिखी हुई है वो मैंने यहाँ पर नोट डाउन नहीं की, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना। Okay, number one, what was the teacher like? वो टीचर जो थे मिस्टर वुड्स किस तरह के थे? तो यहाँ पर हम लिखते हैं he was patient with his pupil. वो अपने शागिर्दों के साथ हमेशा क्या करते थे? पेशेंस के साथ काम करते थे, सब्र का मुजाहिरा करते थे, ठीक है। ओके, सेकंड पे आ जाएं। What did he do? और वो क्या करते थे? He understood their capabilities. Capabilities means उनकी सारी की सारी खासियत या वो सारे एस्पेक्ट जो हर डिफरेंट बच्चे के अंदर होते हैं, ठीक है। हम सब किसी ना किसी काम में महारत रखते हैं ना, कोई आर्टिस्ट अच्छा है, कोई राइटर अच्छा है। इसी तरह एक Class के अंदर हमें बड़े सारे बच्चे मिलते हैं, कोई कुछ अच्छा कर सकता है, कोई कुछ अच्छा कर सकता है, ठीक है। इसी तरह मिस्टर वुड क्या करते थे, वो सबकी कैपेबिलिटीज को जानते थे और उसको इनकरेज करते थे, ठीक है, और उनको समझते थे। अंडरस्टूड मीन्स समझते थे। समझ आ गई? Alright. C, he always appreciated और encouraged them. Them से मुराद पीपल, ओके। तो मिस्टर वुड हमेशा अप्रिशिएट करते थे, इनकरेज करते थे, हौसला अफजाई करते थे उन बच्चों की जो हमेशा डरे डरे से Class में बैठे हुए होते हैं, सवाल नहीं पूछते, ठीक है। उनको इनकरेज करते थे, हौसला अफजाई करते थे कि कोई बात नहीं, अगर आप इस टेस्ट में आपके अच्छे मार्क्स नहीं आए हैं तो नेक्स्ट टेस्ट में अच्छे आ जाएंगे। हर गुड टीचर यही करता है ना, तो मिस्टर वुड भी ऐसे ही थे। Alright, third one, what did he not do? अब आपने बताना है कि वो कौन सा ऐसा काम था जो वो नहीं करते थे। यहाँ पर जो मैंने लिखा है, he never punished his pupil, वो कभी भी पनिशमेंट नहीं करते थे, ठीक है। अपने शागिर्दों को या अपने स्टूडेंट्स को उन्होंने कभी भी डांटा नहीं था, उनको पनिश भी नहीं किया था, ठीक है। तो बच्चों ये सारी बातें आपने इन ब्लैंक्स के ऊपर लिखनी है और यहाँ तक हमारी एक एक्सरसाइज खत्म हो जाएगी। हमने एक टेक्स्ट पढ़ा और टेक्स्ट के बाद बताया कि उस एक कैरेक्टर यानी my favourite teacher के अंदर क्या क्या बातें थी, ठीक है। Since he was a good teacher, जबकि वो एक अच्छे टीचर थे, इसीलिए हमने उन बातों के बारे में बात की है जो उनके बारे में अच्छी थी, ठीक हो गया। अच्छा, अब उसके बाद इसी बात को बढ़ा के आगे आते हैं। अगला टॉपिक है टॉकिंग अबाउट अ टॉपिक। किसी एक टॉपिक के बारे में बात करना हमने आज सीखना है कि किस तरह से बात की जाती है। हम इस टॉपिक को ले लेते हैं। ये जो टॉपिक हमारे पास यहाँ लिखा है, हम कहते हैं कि किसी एक कैरेक्टर के बारे में आज हमने करनी है कुछ बातें। तो टॉकिंग अबाउट अ कैरेक्टर, किसी कैरेक्टर के बारे में आपने बात करनी है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने अभी बात की माय फेवरेट टीचर के बारे में, तो अगर हम किसी भी एक पर्सन को यहाँ पर रखते हैं और उसके बारे में बात करना चाह रहे हैं तो कैसे डिस्कशन करनी चाहिए, तो ये सारी बातें उससे रिलेटेड हैं। Okay, with your class you are going to discuss the topic. आपने अपनी Class के साथ ये सारी बातें डिस्कस करनी है। अगर आपको लग रहा है कि हम तो घर पे बैठ के वीडियो देख रहे हैं तो ये बात आप मेरे साथ इस वीडियो लेसन में कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले आपने मुझे ये बताना है the qualities which are important in a good teacher. ये हमारा टॉपिक है, ठीक है, इसके बारे में हमने बात करनी है कि एक गुड टीचर के अंदर क्या क्वालिटीज हो सकती हैं, ठीक है, ना सिर्फ हो सकती हैं बल्कि very important, they are very important, बहुत जरूरी है। अच्छा, सबसे पहले उसको डिस्क्राइब करने के लिए, राइटिंग में लिखने के लिए हमारे पास तीन चीजों का होना बहुत जरूरी है, ठीक है। हमें कैसे पता चलेगा कि टीचर अच्छा या बुरा है? हमें कुछ नाउन्स यूज करने पड़ेंगे और उन नाउन्स से हमें पता चलेगा कि टीचर के अंदर क्या क्या क्वालिटीज हैं। नाउन को हम यहाँ लिख लेते हैं क्वालिटीज, ठीक है। अच्छा जी, काइंडनेस, रहमदिली, इंकरेजमेंट, इंकरेज करते थे, हौसला अफजाई थी कि नहीं थी, प्रेज, तारीफ करते थे, perseverance, punishment, explanation, patience, failure. तो ये कुछ ऐसी नाउन्स यहाँ लिखी हैं बच्चों जो हमें ये बता रही हैं कि ये किसी भी एक टीचर के अंदर या किसी कैरेक्टर के अंदर, जब हम कैरेक्टर की बात करते हैं तो इन वर्ड्स को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, क्वालिटीज बता सकते हैं। एक और लफ्ज मैं यहाँ खुद से ऐड कर रही हूँ, कंपैशन, ठीक है। कंपैशन का मतलब होता है किसी एक स्टूडेंट को इस तरह से समझना कि आप उसके लेवल पे जाके उसकी बात को समझ रहे हैं, ठीक है। कभी-कभी हमें ये लगता है कि टीचर तो हमारी बात ही नहीं सुन रहे, ठीक है, हमें नहीं पता, टीचर तो हमारी बात नहीं सुन रहे, उनको समझ ही नहीं आ रही हम क्या कह रहे हैं। तो एक अच्छा टीचर क्या करेगा, हमेशा आपकी बात सुनेगा, बहुत कंपैशनेट होके आपकी बात को समझेगा और आपकी प्रॉब्लम को समझेगा, ठीक है। ओके, इसके बाद अगली बात, these adjectives will help you express which qualities are the most valuable. आप बताएंगे इन एडजेक्टिव्स को यूज करके कि कौन सी वाली क्वालिटीज इंपॉर्टेंट है, कौन सी वाली क्वालिटीज बहुत ज्यादा वैल्यूएबल है, ठीक है। ओके, अब इनको देखते हैं। सबसे पहला वर्ड है important, essential, helpful, necessary, successful. यानी आप ये वर्ड्स यूज करते हुए, ये हमारा वर्ड बैंक है, ठीक है, इनको यूज करते हुए हम बताएंगे कि in a teacher it is very important that he must have patience, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट का वर्ड भी हमने यहाँ से यूज कर लिया, एक नाउन यहाँ से ले ली, ठीक है, क्लियर। ओके, You can qualify your adjectives to help your discussion. आप अपने जो एडजेक्टिव्स हैं इनको भी मजीद बता सकते हैं कि कोई कितना जरूरी है या कितना जरूरी नहीं है, दोनों सूरतों में। कैसे, बात को समझें। हम अपने एडजेक्टिव्स को क्वालिफाई कर सकते हैं, बता सकते हैं कि ये जरूरी है या जरूरी नहीं है। कैसे? हम ये वर्ड्स यूज करेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट, या लिखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ ऑल, और नॉट सो इंपॉर्टेंट, या बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। Okay, not at all important. आप इन चारों चीजों को, इन चारों बातों को जहन में रखते हुए एडजेक्टिव्स डिफाइन करेंगे कि किसी एक कैरेक्टर या टॉपिक के अंदर कौन सी चीज का होना बहुत जरूरी है। Very important, most important of all, सबसे ज्यादा जरूरी क्या बात है। अब इस बात को समझे। अगर मैं कहूं कि एक टीचर के अंदर वेरी इंपॉर्टेंट चीज क्या हो सकती है कि उसको सब्जेक्ट आता हो, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या हो सकती है एक टीचर के अंदर कि उसको पढ़ाना आता हो। ठीक है, बात समझ में आ रही है कि यानी किसी भी कैरेक्टर के अंदर हमने कुछ बातें देखनी है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ ऑल एक बात लाजमी होगी, वो देखेंगे। नॉट सो इंपॉर्टेंट, कुछ ऐसी बातें होंगी कि अगर हो भी तो भी ठीक है और अगर ना भी हो तो भी ठीक है, नॉट एट ऑल इंपॉर्टेंट। और कुछ ऐसी चीजें होंगी जो बिल्कुल इररेलेवेंट होंगी, जिनका ना होना ही ठीक है। ठीक है ना, तो इन सारी बातों को हमने जहन में रखना है। जब किसी भी कैरेक्टर की हम बात कर रहे हैं, किसी टॉपिक के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तब भी ये सारी की सारी बातें ऐसे ही नाउन यूज होंगे, ऐसे ही एडजेक्टिव्स यूज करने हैं और ऐसे ही हमने एडजेक्टिव्स को क्वालिफाई करना है। ओके, अच्छा, अब इन बातों को खत्म करके बच्चों हम राइटिंग टास्क के ऊपर आते हैं, जो कि अगला टॉपिक है, राइटिंग अबाउट कैरेक्टर क्वालिटीज। अब जो कैरेक्टर क्वालिटीज के बारे में हमने थोड़ा सा सीखा है ना, इसी को यूज करते हुए हमने एक राइटिंग टास्क करना है। जैसे हमें दिया गया था माय फेवरेट टीचर का एक्सट्रैक्ट, जैसे वो बात लिखी हुई थी ना, हमने भी छोटा सा एक एक्सट्रैक्ट लिखना है। ठीक है, ओके, इंस्ट्रक्शंस को पढ़ते हैं। Write your own description of your favourite teacher. आपने अपनी या अपने फेवरेट टीचर के बारे में लिखना है अपनी डिस्क्रिप्शंस को यूज करते हुए, मतलब अपने वर्ड्स में। और आप अपनी टीचर के बारे में बताएंगे कि वो कैसी हैं, कैसी नहीं है, कौन सी बात उनमें वेरी इंपॉर्टेंट है, कौन सी बात उनमें मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ ऑल है। ठीक है, अच्छा जी, ये इंस्ट्रक्शंस हैं। Your teacher can be real और इमेजिनरी वन। आप या तो रियल टीचर की बात कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल कोई भी आपके स्कूल की टीचर है, या कोई एक टीचर है जो आपको लगता है कि शायद रियलिटी में नहीं है, लेकिन आप चाहते हैं कि आपकी टीचर ऐसी हो, तो आप दोनों सूरतों में लिख सकते हैं, इमेजिनरी भी और रियल भी। Okay, use as many character quality words as you can. जितने भी कैरेक्टर क्वालिटी वर्ड्स हमने पढ़े हैं ना, यहाँ पर देखें ये एडजेक्टिव्स और नाउन के अंदर, तो आप as many as you can, जितने ज्यादा आप यूज कर सकते हैं उतने कर सकते हैं। Okay, उसके बाद give your description a title, और आपने एक टाइटल देना है। जैसे यहाँ पर मिस्टर वुड्स की बारे में जो एक्सट्रैक्ट हमने पढ़ा है उसका टाइटल था माय फेवरेट टीचर। तो आप कोई भी एक टाइटल उसको देंगे, आप कोई भी टाइटल दे सकते हैं, वर्ड्स आपने खुद ही से सोचने हैं और उनको चूज करना है। तो बच्चों इस राइटिंग टास्क को आइए स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों अपनी राइटिंग को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको क्या बातें चाहिए, आपको सबसे पहले प्लान करना आना चाहिए कि आपने अपनी राइटिंग को कैसे प्लान करना है, कौन सी चीजें आप अपने एक्सट्रैक्ट के अंदर लिखने वाले हैं, उसको पहले से प्लान करना, वर्ड्स को पहले से चूज करना, वोकेबलरी को पहले से चूज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये काम आप कैसे करेंगे? इस राइटिंग टास्क को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ मिड में एक टाइटल लिखेंगे, जिस टाइटल को यूज करते हुए हमने बाकी की बातें करनी है। जैसे यहाँ पर जो मिस्टर वुड्स के बारे में हमने पढ़ा है उसका टाइटल था माय फेवरेट टीचर। हम यहाँ लिखते हैं the best teacher at Allied Schools. ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, टाइटल हो गया, और टाइटल को हमने एक क्लाउड में लिख दिया। क्लियर? अब आपने एडजेक्टिव क्वालिटीज यूज करनी है। अगर आपका टीचर मेल है तो आप उनका नाम लिखेंगे और क्या प्रोनाउन यूज करेंगे, ऑब्वियसली ही। और आपकी टीचर अगर फीमेल है तो आप उनका नाम लिखेंगे और साथ ही साथ बताएंगे उनके साथ यूज किए गए एडजेक्टिव। आप नेम लिखेंगे और उसके साथ प्रोनाउन सिलेक्ट कर लेंगे। नेम आपने लिखना है और प्रोनाउन अगर फीमेल है तो she, mail है तो ही। अगली बात आप बताएंगे कि उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, क्या पढ़ी हुई है आपकी टीचर। अगर आपको पता है तो इस बारे में लिख दें, अगर नहीं पता तो इसको आप छोड़ भी सकते हैं, कोई मसला नहीं है। उसके बाद आपने बताना है, फॉर एग्जांपल मैं क्वालिफिकेशन में लिख देती हूँ कि मेरी टीचर ने एमबीए किया है, ठीक है, फॉर एग्जांपल। ओके, अगली बात आप बताएंगे कि what does he और she do, वो क्या क्या करती हैं या करते हैं। अब आप बताएंगे कि क्या वो हमारी हेल्प करते हैं कि नहीं। उसके बाद आप बताएंगे कि वो आपको अंडरस्टैंड करते हैं कि नहीं, ठीक है। उसके अलावा आप बताएंगे कि क्या वो आपको इंकरेज करते हैं, बिल्कुल करते हैं, वो लिख देते हैं, ठीक है। एडजेक्टिव्स को यूज करें, साथ ही साथ आपने यहाँ पे नाउन भी लिखने हैं। क्या वो आपके साथ काइंडनेस शो करते हैं, ठीक है। इस तरह आप यहाँ ऐड करते हैं अपनी लिस्ट में। ऑल राइट, ये बात भी समझ आ गई और हमने यहाँ पर क्वालिफिकेशन को भी बता दिया। यहाँ पर हमने नेम और उसके साथ यूज की जाने वाली प्रोनाउन भी बता दी। ओके, अगली बात, उसके बाद आपने बताना है What does he or she not do, और वो कौन सा ऐसा काम है जो नहीं करते। जैसे हमने मिस्टर वुड्स के बारे में पढ़ा है तो हम लिखते हैं कि डज नॉट पनिश, ठीक है, हम लिखते हैं दैट ही और she does not scold, यानी डांटते नहीं हैं। उसके अलावा डज नॉट स्क्रीम, ठीक है, तो इस तरह की बातें आप लिख सकते हैं। और लास्ट में आपने बताना है why do you think he or she is the best. आप बताएंगे कि वो क्या रीजन है, कौन सी एक ऐसी बात है जिसके बारे में आपको लगता है कि यही बात है जिसकी वजह से मुझे ये टीचर सबसे ज्यादा पसंद है। तो आप वहां पर कोई एक बात लिखेंगे, आई लाइक हर और हिम द मोस्ट बिकॉज, और आगे आप अपनी एक्सप्लेनेशन दे दें कि ये वजह है, इस वजह से मुझे वो पसंद है, ये एक रीजन है। कोई एक बात आपने बतानी। तो बच्चों इन वर्ड्स को यूज करते हुए फिर आप सेंटेंसेस बनाएंगे, और कितने सेंटेंसेस होंगे, जितने सेंटेंसेस होंगे मैं यहाँ लिख देती हूँ। नेम और प्रोनाउन का एक सेंटेंस, क्वालिफिकेशन का एक सेंटेंस, उसके बाद यहाँ पर आप दो से तीन सेंटेंस लिख सकते हैं, यहाँ पर भी आप दो से तीन सेंटेंस लिख सकते हैं, और यहाँ पर आपने एक सेंटेंस लिखना है। यानी टोटल कितने होंगे, one two three four five six seven, seven to eight sentences, या आप एट टू नाइन या सेवन टू नाइन कह देते हैं इसको, ठीक है। हम यहाँ लिखते हैं कि हमने सेवन टू नाइन सेंटेंसेस लिखने हैं किस बारे में, अपनी बेस्ट या favourite teacher at Allied Schools के बारे में। कोई एक टीचर जो आपकी फेवरेट है या कोई एक सर जो आपके फेवरेट है। ये काम बच्चों आपका होमवर्क है, मैंने आपको एक पैटर्न ड्रॉ करके बता दिया है। इसी तरह हमने अपनी क्रिएटिव राइटिंग्स भी करनी है, और यहाँ पर मैंने आपको थोड़ा सा हिंट दे दिया है कि जब हमने लिखना है अपनी फेवरेट टीचर के बारे में तो क्या लिखना है। ऑलराइट बच्चों, यहाँ तक हमारा ये वीडियो लेसन खत्म होता है। आज मुझे आपको पढ़ाने में बहुत मजा आया, आज हमने बहुत सारी बातें की अपने फेवरेट टीचर के बारे में। Thank you so much for watching today's lesson. अब हम मिलेंगे अगले वीडियो लेसन में, जहां हम करने जा रहे हैं रीडिंग का एक और टास्क। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपना काम करते रहिए। अल्लाह हाफिज।